नमस्कार, कोरोना काल में आए दिन कई इस तरह की खबरे सामने आ रही हैं जो हर किसी को परिशान कर रही हैं इसी बीच बॉलिवुट से लेकर हॉलिवुट तक अपनी पहचान बनाने बाली प्रियांका चोपडा और उनके पती निक जोनस के फैंस के लिए बुरी खबर सामने आई हैं दरसल अक्टर और सिंगर निक जोनस एक टीवी शो की शूटिंग के दौरान घायल हो गए हैं रिपोर्ट्स की माने तो हाल ही में उन्हें अस्पताल में भरती कराए गया है हाला कि अभी ये साफ नहीं हुआ कि उनको कितनी और कहां चोट लगी है प्रियांका चोपडा और निक जोनस के फैंस इस खबर के बाद उनके जल से जल स्वस्थ होने की कामना कर रही है निक इस समय अमारिका में है जबकि प्रियांका चोपडा अपनी शूटिंग के सिलसले में लंदन में ही रुकी हुई है रिपोर्ट्स के मताबिक शनिवार को चोट लगने के बाद निक जोनस को तुरंत अस्पताल में ले जाए गया खबरे तो ये भी है कि रविवार को घर वापस आने के बाद माना जा रहा है कि सोमवार से एक बार फिर निक अपने शो की शूटिंग शुरू कर देंगे निक इन दिनों अपने शो दवॉइस में बिजी है जिसे वो जच करते हैं इसके अलावा हाल ही में उन्होंने अपना एल्बम भी लॉंच किया था निक 23 मई को बिलबोर म्यूजिक अवार्ड्स की भी मेजबानी करेंगे बता दे निक की भारत में पहले से ही काफी फैन फॉलोइंग थी लेकिन प्रियांका चोप्रा से शादी करने के बाद उनकी भारतिये फैन फॉलोइंग में इजाफा हुआ है लोग उनके गानों को काफी पसंद करते हैं हाल ही में निक जोनस और प्रियांका चोप्रा ने मिलकर भारत के कोविड रिलीफ के लिए लगभग 22 करोड रुपए का फंड इखटा किया था कोरोना काल में दोनों ने ही लगाता लोगों की मदद के लिए आगे आने का फैसला किया साथी लोगों से अपील कर रही है इस महामारी में प्रियांका और निक जोनस के लावा कई जानिमानी हस्तियां मदद के लिए सामने आ रही है जिनमें विराट अनुष्का का नाम भी शामिल है। हाली में खबरे आई थी कि दोनों ने फंड रेस के जरीए 11 करोड रुपए खट्टे किये हैं ताकि लोगों की मदद की जा सके। लेकिन इस कोरोना में जो हर किसी के लिए मसीहा बना हुआ है वो है सोनू सूत जो पिछले साल से ही लोगों की मदद कर नहीं है। अब तो लोग मदद मांगने के लिए उनके घर तक पहुँचने लगे हैं। चलिए जाते जाते दिखाते हैं आपको। जाते हैं जाते हैं। जाते हैं।